हाई एवरिवन मैं रोहन यादो आप सभी का एक बार फिर से अपने योटूब चैनल पर स्वागत करता हूँ आज मैं आप लोगों से डिसकस करने वाला हूँ D.S.S.B, E.S.I.C और AIMS Medical Social Work के स्लेबस पर हलाकि आप सभी को पता है कि मैं अपने योटूब चैनल पर समाजकारी के संबंध में संपोल जानकारी प्रोवाइड कराता हूँ आज मैं बात्चित करने वाला हूँ आप से इसमें D.S.S.S.B के स्लेबस पर हलाकि मैं दो वीडियोज आप लोगों को प्रोवाइड करा हूँ गा और आज का जो ये वीडियोज अभी मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ ये D.S.S.B के स्लेबस पर उसके बाद आपका E.S.I.C के Medical Social Work और उसके बाद एम से Medical Social Work के स्लेबस पर मैं आप लोगों से डिस्कस करूँगा तो सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं D.S.S.B के स्लेबस पर और हलाकि इसका फॉर्म अभी तक भरा नहीं गया है D.S.S.B का फॉर्म और इसका जो फॉर्म भरा जाएगा वो फॉर्म भरने की येट है पांच दिसंबर से स्टार्ट होगा और ये आपका भरा जाएगा तीन जनवरी दो हजार चॉबिस तक तीन जनवरी दो हजार चॉबिस तक ये D.S.S.B का फॉर्म भरा जाएगा एक प्रिविलियंस होता है जिसको टायर फर्स्ट के नाम से जाना जाएगा टायर फर्स्ट बेसिकली क्या है मैं आपको बता दू इसमें लगवग सो कोश्चन्स होंगे इसमें सो कोश्चन्स होंगे 20 कोश्चन्स जो पूछे जाएंगे मेंटल एबिलेटी एंड रिजनिंग एबिलेटी से और इस कोश्चन्स पूछे जाएंगे जनरल अवेरनस से ठीक है ये 20-20 कोश्चन्स होंगे और इंग्लिस लेंग्वेज इंग्लिस लेंग्वेज कॉंप्रिहेंसन से 20 कोश्चन्स रहेंगे और Hindi Language Comprehension से 20 Questions रहेंगे और Numerical, Aptitute अगर हम बात करें तो Aptitude से लगबग 20 Questions रहेंगे यह तो Part First का स्लेवर से यह Common स्लेवर से यह सबको पता होगा यहां तक इसमें इस बार डी आई को भी डाला गया है Data Interpretation को भी डाला गया है तो यह 100 Questions आपको यहाँ पर देखने को भी लेंगे पार्ट बन में लेकिन जब हम बात करते हैं पार्ट टू पर तो आप लोग को ध्यान रखना है कि इसमें एक लगभग हला कि 10 यूनिट है मैं आपकी जो क्लासेज स्टार्ट कर रहा हूँ आपको एक चीज़ और बता दू कि यह समाजकारी में आउनलाइन क्लासेज आज जो है 25 नमंबर है 25 नमंबर के दिन से साम को 8.30 से लेकर 9.30 आपकी एम्स और ESIC और साथी साथ D.S.S.B इनकी क्लासेज जो है स्टार्ट हो रही है हलाकि एम्स का तो एक्जाम है 18 दिसंबर को तो उसके बाद जो क्लासेज चलाएं जाएंगी वो ESI पर होगा और D.S.S.B. पर होगा सलेबस के आधार पर ही क्लासेज चलाएंगी आप लोगों की तो क्लास का समय आप याद रखेगा साम को चलाएंगी हलाकि आज 25 तारिक है क्लासेज आज से ही स्टार्ट हो रही है परन्तु वो क्लासेज जो स्टार्ट हो रही है वो मौक टेस्ट से स्टार्ट की जा रही है प्रश्ट से ही स्टार्ट किया जा रहे हैं क्लासेज सब की ठीक है और इसकी फीस जो रखी गई है अगर आप इस class को purchase करना चाहते हैं तो 35 सो रूपे में आपको ये classes provide कराया जा रही है ESIC की और DSSB की AIMS की classes की जो fees है वो मातर 15 सो रूपे हैं इन classes में मिलेंगे क्या क्या ESIC में DSSB में तो आपको बता दू videos recorded मिलेंगे live classes आपको daily के मिलेंगे plus में आपको PDF जो मिलेंगे वो आप लोगों की unit के करम में मिलेंगे सारे content आपको इसमें जो है दिये जा रहे हैं 35 सो रूपे में ठीक है तो याद रखेगा ये syllabus की आधार पे classes आप सब के चलेंगे यदि आप समाझकारी में अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहां पे नंबर दिया गया है 8506031308 पर आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं तो चलिए एक बार में syllabus पर discuss कर लो देखे इसमें basically DSSB का जो syllabus है social work का याद रखेगा आप सभी लोग इससे लगभग 200 questions पूछे जाएंगे 200 questions बहुत होते हैं 3 घंटे का समय होगा 100 questions आपके first tier से हैं यानि first part से हैं और 200 questions second part से हैं आपके subject से हैं इसमें आपको 3 subject को ध्यान में रखना होगा एक आपको social work को ध्यान में रखना होगा दूसरा आपको sociology को ध्यान में रखना होगा तीसरा आपको अपराद सास्त्र को ध्यान में रखना होगा तीनों से ही आप लोगों से questions पूछे जाएंगे मैंने उसके आधार पे ही syllabus बनाए हैं हलाकि ये syllabus डी ट्रिपल आयोस डी ट्रिपल स्बी के आयोक के द्वारा ही निर्धारित की गए हैं उन्हें के आधार पे मैं आप लोगों के ये प्रवाइड करा रहा हूँ इसकी PDF आपके जो ग्रूप बनाए गए हैं इस्रम कल्याड और समदाइक विकास तीसरा यूनिट है स्वास्ति अवन सिक्षा चौथा यूनिट है पांचवा समाजिक अनुशन धान है छठा अपराद बिज्ञान और कानोनी आवधारडाय है सात्मा समाजिक गतिशेलता और जाती विवस्था से है आठमा समाजिक विवस्था और संस्थाएं से है नौवा समाजिक परिवर्तन और आंदोलन से है इसमें एक पॉइंट यहां गरम बात करें तो वह यूनिट बनेगा 10 और वो रिलेट कराएगा परियावरल से वो रिलेट होगा इन्वार्मेंट से तो यहां 10 यूनिट हैं और 10 यूनिट से लगभग 200 कोश्चन्स हैं तो आप सोच लिए कि आप लोगों के यहां पर तीनों टॉपिक कवर है समाज सास्त्रवी कवर है समाजकारी भी कवर है और साथी साथ अपराध बिग्यान यानि अपराध सास्त्रवी यहां पे cover किया गया है ठीक है इस syllabus में अब देखिए इसके अंदर भी कुछ चीज़े पूछी जाएंगे ठीक है इन सब पर मैं आप लोगों से बात करूँ देखिए यहां पे English में इस syllabus दिया गया है मैं आप लोगों को भी प्रवाइड करा दूंगा आप लोग इसको देख लीजिएगा सभी लोग अच्छे से ठीक है तो देखिए जैसे अगर मैं बात करूँ डी ट्रेप्लस भी में तो देखिए सोशल वेलफेर ऑफिसर में जो पूछा जाएगा अपराध सास्त्री दिये हैं जो विचारक हैं उनके नाम आपको ध्यान में रखने होंगे वो मैं आपको कराऊंगा कौन-कौन से बिद्वान है ऐसे ठीक है में में हलाकि समाज सास्त्र अगरा पढ़ेंगे तो बहुत सारे विचारक है लेकिन मुख्य क्या क्या है इन में थोड़ा सा रिलेट समयों के साथ समाजकर या आप ध्यान से देश सकते हो केसफ घूत वर उधियरण कि ये त्टीनों चीजों से समाजकरी क्यों से समाजकरे में महीं लोग बात करते हैं आप लोगों से प्रैशन में पूछे नमिंट को reflecting कराया है वहीं अगर हम बात करते हैं थर्ड को लेकर समाजिक विकास अस्थानी स्वासाशन निकाय ग्रामीर विकास कारिकरम कल्यार एवं विकास सेवाओं का प्रशाशन ये टॉपिक भी आप लोगों से पूछे जाएंगे ये थर्ड यूनिट थे वहीं अगर हम बात करते हैं स्वास्त वं मांसिक स्वास्त को लेकर सिप्षायूं कौशल विकास को लेकर मादक द्रब्यों के सेवन की रोग थाम और उसके उपचार को लेकर सिप्षानीती जो आप हाली में चलाई गई है नई सिप्षानीती 2020 वह भी प्रश्ण बनाएंगे उनके कारिकरमों से भी प्रश्ण बनेंगे सरवजिनिक स्वास्त नीतियां प्रोड सिक्षा और साक्षर्था कारिकरम से भी आप लोगों के लिए प्रश्ण एक्जाम में देखने को मिलेंगे दी ट्रेपलेस बी में तीक है सोचल वेलफियर ऑफिसण के यह जो है स्लेबस है वहीं बात करते हैं रिसर्च से भी समाजकारी में प्रश्ण बनाएंगे समाजिक और निशनधान के तरीकी कौन से है डेटा सेंगलर के तक्निक कौन से है अणुशनधान डिजाइन क्या है अशनधान के टाइप कौन से है sampling, यदिरशन क्या है प्रशाशन और प्रबनधन क्या है case study विधि और सacchaR विधि हलाकि कई विधिया मैंने यहां पर किवल दो ही विधिकों मेंसन कर दिया है ठीक नब यह स्लेबल्स आप लोगों को प्रवाइड करा जाएंगे मैंने और लेड़ी पहले भी बना रखा है आप सभी को प्रवाइड कराने के लिए अपराद सास्त्र को आप देख सकते हैं अपराद सास्त्र के परिशे में अपरादिक से धान पूछे जाएंगे अपरादिक नया प्रडाली पूछे जाएंगे कानूनी और धारलाएं हैं प्रिडित विज्ञान है समाजिक रक्षा है इनसे भी प्रश्ण हम लोगों के परिक्षा में बनाए जाएंगे आगे हम बात करते हैं समाजिक गतिशीलता से भी प्रश्ण आएंगे जाती की परिभासा जाती प्रथा बिवा और इस्तिदारी समाजिक संतुस्ति ये भी आप लोगों से परिक्षा में पूछे जाएंगे डी ट्रिपल एस बी में जो सोचल वर्क की वेकंसी निकाली गई है उसका ये स्लेबस है आपके सामने अपचारिक और अनपचारिक समाजिक दवस्थाएं हैं जैसा पूछा जाएगा बाल समच्छर की संस्थाएं समूर सिस्ट्रम के सिध्धान धर्म का सम सास्त्र का सिध्धान था ठीक है इनसे भी हम लोगों से परिक्षा में पूछे जाएंगे वहीं अगर हम बात करते हैं तो भारत में समाजिक परिवर्तन है भारत में समाजिक आंदोलन है परिया वरड के कुछ मुद्दे भी रखे गए हैं इसके अंतरगर ठीक है तो ये स् से लेवस्ता सोशल वर्क कर्मिनलोजी को यानि अपराद सास्त्र को यह तीन पॉइंट आपको ध्यान अकना यह परिक्षा जो हो रही है हिंदी और इंगलिस दोनों में आपके पेपर में आएंगे और एक चीज़ और ध्यान रखेगा कि यहां जो है निगेटिब मार्किं 0.25 का आपको सभी के सभी सवाल जो आ रहे हैं उन्हीं पर आपको टिक मानना है परना आपके कोश्चन्स जो होंगे जो सही वाले होंगे उनमें से नंबर डिड़क्ट होना शुरू हो जाएगा अगर आपनी चार गलत किये हैं तो मान के चले का आपकी एक प्रश्णी एक स सिटो की वेकंसी पांच दिसंबर से फॉर्म भरे जाएंगे तीन जनवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे ठीक है तो यह डी अससबी का है हम अभी जो बात्चित करने वाले हैं इसके बाद वह उस पर हम लोग चार्चा करेंगे अभी एक है ईस आई सी की सिलेबस पर और एक ए एस आई सी की प्लस में डी ट्रिपल एस बी की तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मैं सोशल वर्क में ऑनलाइन क्लासे इसका स्टार्ट कर चुका हूँ मात्रिस की जो फीस है वो 35 रुपे रखी गई है आज के लिए बस इतना है